हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है retinal detachment. इस कंडीशन के बारे में पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा रेटिना के बारे में रिवाइज कर लेते हैं। तो आप लोगों ने पढ़ा होगा आई में तीन लेयर्स होती है। आउटर लेयर तो होती है स्क्लेरा, मिडिल लेयर होती है कोरोइडल और इनर लेयर होती है रेटिना। ओके, अब अगर अपन रेटिना की बात करें तो ये जो इनर लेयर है रेटिना, ये एक लाइट सेंसिटिव लेयर होती है। जो इनर लेयर है ये लाइट सेंसिटिव लेयर होती है। जो भी लाइट यहाँ से जो भी लाइट यहाँ से लेंस के थ्रू अंदर की तरफ एंटर करती है आई में, वो कहाँ जाके फोकस करती है? रेटिना पे। ठीक है, और जैसे ये रेटिना पे आके लाइट पड़ती है तो यहाँ पे स्टिमुलेशन होता है किसका? ऑप्टिक नर्व का। और यहाँ से सिग्नल्स जो है वो कहाँ ले जाए जाते हैं? ब्रेन में। और इस तरह से हमको दिखता है या विजन प्रोसेस चलती है। ओके, तो ये काम होता है रेटिना का। अब अगर अपन बात करें retinal detachment की, तो इसमें क्या हो रहा है, ये जो रेटिनल लेयर है ये सेपरेट हो रही है। किससे? डी अटैचमेंट का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ से अलग हो जाना, डी अटैच हो जाना। तो यहाँ पे जो रेटिना है वो किससे सेपरेट हो रही है? जो कोरोइडल लेयर है, कोरोइडल मिडिल लेयर और इनर लेयर रेटिना दोनों एक दूसरे से चिपकी हुई रहती है, ओके, अटैच रहती है। तो इस कंडीशन में क्या होता है, एबनॉर्मल कंडीशन में ये रेटिनल लेयर कोरोइडल लेयर से डी अटैच हो जाती है या सेपरेट हो जाती है। तो उस कंडीशन को क्या बोलते हैं? Retinal detachment. जैसा कि हम इसकी डेफिनेशन की बात करें तो retinal detachment is a medical condition in which retina is tear down, यानी कि एक ऐसी मेडिकल कंडीशन है इसमें रेटिना क्या हो जाती है, टीयर डाउन हो जाती है और सेपरेट हो जाती है। किससे? कोरोइड लेयर से। ठीक है, अब ये बात तो हो गई कि इससे सेपरेट हो जाती है, उस कंडीशन को बोलते हैं retinal detachment. बट इसकी वजह से क्या रिजल्ट होएगा कि इसमें जो रिजल्ट देखने को मिलेगा वो ये होगा कि पेरिफेरल जो विजन है उसका लॉस देखने को मिलेगा। ओके, पहले ही मैंने आपको बताया था विजन दो टाइप का है, central vision and peripheral vision. तो इसमें अर्ली स्टेज में तो पेरिफेरल विजन लॉस होगा। लाइक जो मैं आपको बताता हूँ ये डायग्राम, इस डायग्राम में आप देख रहे हैं कि इस इमेज में ये जो साइड का, ये तो है साइड का जिसको बोलते हैं पेरिफेरल विजन, और ये जो सेंटर है इसको बोलते हैं सेंट्रल विजन। तो आप यहाँ देख रहे हैं इसमें साइड की तरफ से यहाँ पे ब्लैक स्पॉट दिख रहा है, ठीक है, तो इसमें जो पर्सन को पेरिफेरल विजन का लॉस होता है उनमें इस तरह की कंडीशन देखने को मिलती है, यानी कि उनको साइड का नहीं दिखता है, ऐसा अंधेरा या काला ब्लैक स्पॉट टाइप दिखते हैं, बट सेंटर विजन दिखता है। तो retinal detachment कंडीशन में क्या होगा, अर्ली स्टेज में पेरिफेरल विजन लॉस होगा और बाद में धीरे धीरे जैसे जैसे कंडीशन प्रोग्रेस करेगी तो उसके साथ साथ सेंट्रल विजन भी लॉस होने लगेगा। ओके, नाउ अब अगर इसके बाद बात करें Causes की, तो किस किस वजह से इसमें डी अटैचमेंट हो सकता है। तो फर्स्ट कॉज हो सकती है इसमें डी अटैचमेंट में occur due to degenerative changes in the retina, यानी कि retina के अंदर किसी तरह के डीजनरेशन होने लग जाए, चेंजेस आने लग जाए, तो उस वजह से डी अटैचमेंट हो सकता है। और क्या कॉज हो सकती है, ट्रोमा टू द आई, अगर आई में किसी तरह का ट्रोमा हो जाए और उस वजह से अगर retina सेपरेट हो जाए तो भी ये कंडीशन एराइज हो सकती है। थर्ड वन हो सकता है एजिंग, यानी बढ़ती उम्र के साथ भी अगर डीजनरेटिव चेंजेस होने लगे retina में तो उस वजह से भी डी अटैचमेंट हो सकता है। नेक्स्ट कॉज हो सकती है डायबिटिक रेटिनोपैथी। ये क्या होती है, ये कैसी कंडीशन होती है और ये किस में देखने को मिलती है, ये देखने को मिलती है जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं, जिनको डायबिटीज़ होती है, उन पेशेंट में क्या होता है कि जो आई में जो ब्लड वेसल्स होती है, जो retina की जो ब्लड वेसल्स होती है, उनके अंदर ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ हो जाता है। क्या होता है, यहाँ पे जो ब्लड वेसल्स प्रेजेंट है उनमें ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ हो जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पे सेपरेशन होने के चांस होते हैं, किसके, retina के। ठीक है, तो ये कंडीशन भी डी अटैचमेंट कॉज कर सकती है। नेक्स्ट कॉज हो सकती है हेमरेज, अगर आई में किसी तरह का हेमरेज होने लग जाए तो उस वजह से भी क्या होगा, डीजनरेशन होगा। और लास्ट वन है ट्यूमर इन द retina, यानी कि अगर retina में किसी तरह का ट्यूमर हो जाए तो वो भी डी अटैचमेंट कॉज कर सकता है। ओके, तो ये बात तो हो गई Causes की। नेक्स्ट अपन बात करते हैं इसकी पैथोफिजियोलॉजी की। तो पैथोफिजियोलॉजी क्या होती है इसकी, या जो इसकी मैकेनिज्म कैसी होती है कि जो भी इटियोलॉजिकल फैक्टर्स हैं वो क्या करते हैं, retina में सेपरेशन करते हैं, यानी कि जो भी Causes है उनकी वजह से क्या होता है, retina सेपरेट हो जाती है, किससे, कोरोइडल लेयर से। ओके, जैसे ही ये सेपरेट होगी किससे, कोरोइडल लेयर से, उसकी वजह से क्या रिजल्ट देखने को मिलेगा, due to tearing the vitreous fluid enters in the space between separated retina and choroidal layer. Okay, so मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे होता क्या है कि जैसे यहाँ पे ये सेपरेशन हुआ, ठीक है, तो ये जो अंदर की केविटी है इसके अंदर प्रेजेंट होता है विट्रस फ्लूइड। कौन सा फ्लूइड, विट्रस फ्लूइड।
अब जैसे ही यहाँ पे सेपरेशन होगा, यानी रेटिना कोरोइडल लेयर से डी अटैच होगी, तो क्या होगा, ये विट्रस फ्लूइड कहाँ पे जमा होने लग जाएगा, ये जो बीच में इन दोनों के स्पेस हुआ है, यानी दोनों लेयर्स के बीच में जो स्पेस बन रहा है वहाँ पे जाके ये फ्लूइड एक्यूमुलेट होने लग जाएगा। और जैसे ही ये फ्लूइड यहाँ पे एक्यूमुलेट होगा तो पर्सन में क्या कंडीशन एराइज होगी, loss of vision. Early stage में पेरिफेरल विजन लॉस होगा और लेटर स्टेज में सेंट्रल विजन लॉस होगा। अब अगर इसके साइन एंड symptoms या लक्षण की बात करें तो इसमें मेन सिम्टम तो यही होगा कि विजन लॉस होगा, बट किस तरह से होगा कि रेटिनल डीअटैचमेंट में अकर स्लोली और रैपिडली, यानी कि रेटिनल का जो डीअटैचमेंट है या जो सेपरेट हो रही या तो स्लोली होगी, धीरे धीरे होगी या रैपिडली होगी, बट विदाउट पेन, यानी पेशेंट को बिल्कुल भी पेन फील नहीं होगा। दूसरा इसमें सिम्टम क्या देखने को मिलेगा, dark spots coming across the vision of affected eye, यानी जिस आई में रेटिना डीअटैच हो रखी है या हो रही है धीरे धीरे, तो उसमें पर्सन को क्या होगा, डार्क स्पॉट्स दिखेंगे। जैसा हमने पहले इमेज में देखा कि पर्सन के जो पेरिफेरल एरिया है वहाँ पे ब्लैक तरह ब्लैक कलर के डार्क स्पॉट्स दिख रहे हैं, तो सेम यही कंडीशन होगी, पेशेंट जब देखेगा तो उसको काले धब्बे दिखेंगे सामने। ओके, नेक्स्ट इसके बाद क्या सिम्टम देखने को मिलेगा, photopsia, a sensation of bright flashes of light, यानी कि पर्सन को ऐसे ब्राइट फ्लैशेस दिखेंगे जब भी वो देखेगा कहीं रोशनी में या कहीं भी, तो उसको ब्राइट फ्लैशेस दिखेंगे। उस टर्म को क्या बोलते हैं, फोटोप्सिया। इसके अलावा और क्या सिम्टम देखने को मिलेंगे, ब्लड विजन, यानी पर्सन को धुंधला दिखाई देगा। और क्या दिखाई, और क्या सिम्टम देखेंगे, a slight feeling of heaviness in the eye, यानी कि पेशेंट को हेवीनेस फील होगी आई में। ऐसा क्यों होगा, क्योंकि जो विट्रस फ्लूइड है वो जो सेपरेटेड हो रखी है रेटिना और कोरोइड लेयर उनके बीच में जमा हो रहा है, ओके, वहाँ से ड्रेन नहीं हो पा रहा है, इस वजह से पर्सन को हेवीनेस फील होगी। और इसके बाद लास्ट सिम्टम क्या देखने को मिलेगा, विजुअल फील्ड लॉस, यानी पर्सन का जो विजन है वो धीरे धीरे लॉस होने लगेगा। नेक्स्ट इसके बाद बात करें इसके डायग्नोसिस की, तो सबसे पहले हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे, लाइक पर्सन की जो भी प्रेजेंट हिस्ट्री है, पास्ट हिस्ट्री है, फैमिली हिस्ट्री या मेडिकल हिस्ट्री है, इनको हम कलेक्ट करेंगे। पेशेंट का फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे तो उसमें क्या देखेंगे, पर्सन की जो है ऑब्जर्वेशन करेंगे, उससे डाटा कलेक्ट करेंगे, तो पेशेंट उसमें क्या बताएगा कि उसको नॉर्मली इस आँख से नहीं दिख पा रहा है, ठीक है। उसके बाद अपन इसमें डायग्नोसिस करेंगे ऑप्थेल्मोस्कोपी। इसमें क्या होता है, ये एक ऐसा प्रोसीजर होता है जिसके अंदर आई का विजुअलाइजेशन किया जाता है, तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, ऑप्थेल्मोस्कोपी।
अब इसके बाद इसके लास्ट आ जाते हैं अपन मैनेजमेंट में। तो इसमें सबसे पहले अपन बात करते हैं कि सर्जिकल मैनेजमेंट की। तो इसमें दो सर्जरीज आती हैं, vitrectomy and cryo surgery. First one इसमें करते हैं विट्रेक्टमी। इसमें क्या करते हैं कि in this procedure incisions are made to remove collective fluid from the retina, यानी कि retina के अंदर जो फ्लूइड एक्यूमुलेट हो गया है उसको रिमूव कर लेते हैं, ठीक है। उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, विट्रेक्टमी। सेकंड वन सर्जरी आएगी क्रायो सर्जरी। अब वहाँ से ये मतलब फ्लूइड तो रिमूव कर लिया गया है, बट अब जो retina सेपरेट हो रखी है उसको वापस से क्या करेंगे, कोरोइड लेयर से अटैच करेंगे। इसके लिए जो प्रोसीजर होता है वो होता है क्रायो सर्जरी। इसमें क्या करते हैं, a super cold probe is inserted into the eye which cause scarring of retina results in adhesion of it to the choroid. यानी कि इसमें एक कोल्ड प्रोब, एक प्रोब होती है जिसका यूज़ किया जाता है, वो क्या करते हैं उसको आई के अंदर इंसर्ट करवाते हैं और वो प्रोब क्या करती है, retina में स्कार का फॉर्मेशन करती है। और जैसे ही retina, retina में स्कार का फॉर्मेशन होगा तो वो ऑटोमेटिकली किससे अटैच हो जाएगी वापस, कोरोइडल लेयर से। ओके, तो इस तरह से इसका रिपेयरिंग करते हैं। कौन सी प्रोसीजर के थ्रू, क्रायो सर्जरी। पहले विट्रेक्टमी से तो उसका फ्लूइड को रिमूव कर लेते हैं और क्रायो सर्जरी से क्या करते हैं, उसको रिपेयर करते हैं। ओके, नाउ इसकी अगर सर्जिकल मैनेजमेंट के बाद नर्सिंग मैनेजमेंट की बात करें तो ये जो पॉइंट्स है ये सभी ड्यूरिंग सर्जरी और आफ्टर सर्जरी के हैं। तो अगर ड्यूरिंग सर्जरी की बात करें तो सबसे पहले क्या करना है, सर्जरी के टाइम जो भी सर्जिकल प्रोसेस है या जो कंडीशन हुई है retinal detachment की, उसकी Causes को और सर्जिकल प्रोसेस को एक्सप्लेन करना है। किसको, पेशेंट और फैमिली मेम्बर्स को। ऐसा क्यों करना है, ताकि उनकी एंजाइटी को कम किया जा सके और उनकी जो भी थिंकिंग है उनको इम्प्रूव किया जा सके। दूसरा पॉइंट क्या होगा, instruct the patient to remain quiet and lay down in prescribed position. यानी पेशेंट को क्या करना है, उनको बताना है कि आप एक तो क्वाइट रहें, शांत रहें और जो प्रिस्क्राइब पोजीशन उनको बताई गई है उसमें उनको लेटने को बोलना है। ओके, अब जब दूसरा इसके बाद क्या करना है नर्सिंग मैनेजमेंट में, provide a safe clinical environment to patient. यानी पेशेंट को एक clinical safe clinical environment provide कराना है, ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना है जिसमें उसको किसी तरह का प्रॉब्लम ना हो, किसी तरह का नुकसान ना हो, नहीं पहुँचे। ओके, नेक्स्ट इसके बाद जब पेशेंट की सर्जरी हो जाएगी उसके बाद जो आफ्टर सर्जरी पेशेंट को क्या सुझाव देने हैं या एडवाइस देनी है कि encourage the patient for bed rest and to use eye patch to restrict eye movement. यानी पेशेंट को कम्प्लीटली बेड रेस्ट के लिए बोलना ताकि कोई किसी तरह की प्रॉब्लम ना हो। दूसरा, पेशेंट को आई पैच लगाने को बोलना है ताकि जो आई के मूवमेंट्स हैं उनको रेस्ट्रिक्ट किया जा सके। इसके बाद और क्या पेशेंट को बोलना है कि उनको एडवाइस देनी है to avoid rapid eye movements for several weeks, यानी कि कुछ हफ्तों तक रैपिड आई मूवमेंट्स नहीं करने हैं। पेशेंट को बोलना है कि आपको कुछ दिनों या कुछ हफ्तों तक रैपिड आई मूवमेंट नहीं करने, इससे क्या होगा, डी अटैचमेंट होने के वापस चांस होंगे। नेक्स्ट इसके बाद और क्या एडवाइस देनी है कि instruct the patient not to touch the eye to decrease chances of infection. Patient को बोलना है कि आपको अपनी आईज को टच नहीं करना है क्योंकि ऐसा करोगे तो उसे इन्फेक्शन होने के चांस होंगे। नेक्स्ट इसके बाद और क्या बोलना है, पेशेंट को एडवाइस देनी है और एनकरेज करना है कि आप टाइम टू टाइम एक तो एंटीबायोटिक जो आई ड्रॉप्स आपको दी गई है वो अपनी आंखों में डालें ताकि इन्फेक्शन के चांस ना हो। दूसरा कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स आई ड्रॉप्स डालनी किस लिए, इन्फ्लामेशन को रिड्यूस करने के लिए। सर्जरी हुई है तो इन्फ्लामेशन के चांस होंगे तो उसको रिड्यूस करने के लिए क्या बोलेंगे, कॉर्टिकोस्टेरॉइड आई ड्रॉप्स डालने को बोलेंगे। नेक्स्ट इसके बाद पेशेंट को क्या बोलना है कि encourage the patient not to cough और स्नीज और to perform other strain inducing activities that will increase intraocular pressure, यानी पेशेंट को ऐसी एक्टिविटीज़ करने से मना करना है जो इंट्राओकुलर प्रेशर को इंक्रीज करते, लाइक कफिंग, स्नीजिंग। ये ऐसी प्रोसेस होती है जिनमें आई में प्रेशर बढ़ता है, तो पेशेंट को ऐसी प्रोसेस करने से या ऐसी एक्टिविटीज़ करने से रोकना है, उनको ऐसी सलाह देनी है। ओके, नेक्स्ट इसके बाद और क्या मैनेजमेंट करना है कि पेशेंट को एडवाइस देनी है कि जो apply warm compress four to six time a day to promote healing and provide comfort, यानी पेशेंट को बोलना है कि आप जो अपनी अफेक्टेड आई है उस पर दिन में चार से छः बार सेक लें, ठीक है, वार्म जो वार्म कंप्रेशन है वो लें जिससे हीलिंग जल्दी हो, हीलिंग की प्रोसेस इंक्रीज हो जाए। ओके, और क्या बोलना है कि पेशेंट को इंस्ट्रक्ट करना है कि instruct the patient to avoid activities that require close vision such as reading, needle work और राइटिंग। पेशेंट को ये इंस्ट्रक्शन देने हैं कि आपको ऐसी एक्टिविटीज़ को अवॉइड करना है जिसमें क्लोज विजन यूज़ आ रहा है, ठीक है, जैसे कि रीडिंग, पढ़ना, लिखना और किसी तरह का नीडल वर्क करना, ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि इसमें क्लोज विजन यूज़ होता है और इसमें रेटिना में मतलब वापिस से अफेक्ट होने के चांस होते हैं। ओके, नेक्स्ट इसके बाद और क्या करना है, after eye dressing is remove encourage the patient to use eye shield to protect the eye during the healing process, यानी कि अगर जब आई ड्रेसिंग रिमूव कर दी जाती है तो उसके बाद जब भी पेशेंट बाहर निकलता है या लाइट के कांटेक्ट में आता है तो उसको एक आई पैच या एक चश्मा लगा के रखना है ब्लैक कलर का, जिससे आँख पे ज़्यादा जोर ना पड़े। और लास्ट वन इसमें मैनेजमेंट क्या होगा कि पेशेंट को बोलना है कि apply a clean warm moist wash cloth to eye and eyelids several time a day for ten minutes to provide soothing and relaxing comfort, यानी पेशेंट को बोलना है कि आपको अपनी आई पे जो है किसी तरह का गीला कपड़ा रखना है ताकि वार्म कपड़ा यानी जो थोड़ा सा मॉइस्ट हो, गीला हो, थोड़ा गर्म हो, उसको अपनी आंखों पे, आईलिड्स पे रखना है दिन में दस मिनट तक। उससे क्या होगा, एक तो पेशेंट को कंफर्ट फील होगा, दूसरा हीलिंग प्रोसेस इंक्रीज होगी। ओके, सो ये retinal detachment की प्रोसेस हो गई। अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम है तो कमेंट करके पूछना। Thank you.